गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी, ठीक है। क्या पढ़ रहे हैं आप? पावर पॉइंट स्टडी में lucent, ठीक है। ये lucent की क्लास है, ठीक है। lucent की कितनी आ, कम से कम उन्नीस या बीस क्लास हो गई है, ठीक है। ये lucent की क्लास है। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जो भी आपके दोस्त हों, ठीक है, उन लोगों को भी बोल दीजिए, ठीक है। चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ठीक है। हम इसमें क्या पढ़ेंगे? lucent, ठीक है, lucent के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। lucent, इसमें gk GS जो भी होगी, lucent में जो भी आता है सब पढ़ेंगे अपन, ठीक है। One liner, one line approval opportunity, ठीक है। किसमें? lucent. इसमें हम क्या पढ़ेंगे? इसमें हम आज का टॉपिक हमारा मगध राज का उदय, ठीक है। किसका? मगध राज का उदय, मगध राज्य का उदय, राज्य का उदय, ठीक है। किसका? मगध राज का उदय, ठीक है। मगध राज का उदय कब हुआ, किस सन में हुआ, ये सब बताया जाएगा, ठीक है। इसमें हम वंश पढ़ेंगे, ठीक है। मगध राज के बारे में पढ़ेंगे, कौन सा वंश कब आया, ठीक है। मगध राज का उदय, ठीक है। मगध राज में, किसमें? मगध राज का उदय में, मगध राज में, ठीक है। किसमें? मगध राज में, ठीक है। मगध राज में कितने वंश थे? इसमें कितने वंश थे? इसमें तीन वंश थे। कौन कौन से? हर्य। इसमें मगध राज में कितने? तीन वंश थे, ठीक है। मगध राज्य का उदय, इसमें कितने वंश थे? तीन। पहले वंश का नाम क्या था? हर्यक वंश, हर्यक वंश। दूसरे वंश का नाम क्या था? शिशुनाग वंश, शिशुनाग वंश, नाग वंश। और तीसरे उसका था, तीसरे उसका नाम था नंद वंश, ठीक है। कितने? तीन वंश पढ़ेंगे इसमें हम। इसमें पहला टॉपिक कौन सा पढ़ेंगे? हर्यक वंश, ठीक है। हर्यक वंश की ए, क्या होगी इसकी राजधानी, इसकी कैपिटल क्या थी? इसकी हर्यक वंश की कैपिटल, ठीक है। इस हर्यक वंश की कैपिटल क्या थी? गिरजीवरी, सॉरी गिरीब्रिज, गिरीब्रिज इसकी क्या थी? कैपिटल थी। किसकी? हर्यक वंश में गिरीब्रिज इसकी क्या थी? कैपिटल थी, ठीक है, हर्यक वंश में, ठीक है। इसकी जानकारी कहाँ से मिलती है? इसकी जानकारी मिलती है महाभारत, महाभारत से किसकी? हर्यक वंश की क्या मिलती है? जानकारी मिलती है। किससे? महाभारत से इसकी जानकारी मिलती है। इसके फाउंडर कौन थे? ठीक है, इसके फाउंडर, इसके फाउंडर, इसके फाउंडर थे बृहद्रथ, ठीक है। क्या थे इसके फाउंडर थे, इसके फाउंडर थे, ठीक है। इनके ठीक है, इनके फाउंडर कौन थे? बृहद्रथ। इसके क्या थे? फाउंडर थे। इनके पुत्र कौन से थे? इनका पुत्र का क्या नाम था? इनके पुत्र का नाम था जारासंध, ठीक है। क्या था इनके पुत्र का नाम था? मगध राज के पहला वंश हर्यक वंश के बारे में पढ़ रहे हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे हर्यक वंश की कैपिटल क्या थी? गिरिवी, गिरिव्रज, ठीक है। इसमें इसका कहा, जिसका उल्लेख किसमें? महाभारत में मिलता है, जिसके फाउंडर बृहद, बृहद्रथ मिलते हैं, जिसका जारासंघ क्या इसके, इनके पुत्र का नाम है, इनके पुत्र का नाम है, ठीक है। इसका उल्लेख मिलता है, ठीक है। मगर अभी हर्यकी वंश के बारे में पढ़ रहे हैं अपन लोग, तो इसके बारे में और पढ़ेंगे अभी, ठीक है। शिशुनाग और नंद वंश के बारे में बाद में पढ़ेंगे, ठीक है, ठीक है। मगर हर्यक वंश के रियल फाउंडर, ठीक है, एक तरीके से कहा जाए, ये तो चलो इनके टॉपिक की बात हो गई कि हाँ चलो इनके बारे में ये लिया। इसके रियल फाउंडर, इसके रियल फाउंडर, इसके रियल फाउंडर कौन थे? इसके रियल फाउंडर थे बिंबिसार। कौन थे? बिंबिसार। कौन थे? बिंबिसार। इसके क्या थे? रियल फाउंडर थे। क्यों थे? ए, क्योंकि एक तरीके से ए, इन्होंने क्या की थी, इसकी वंश की स्थापना की थी, मगर इनका कुछ ज़्यादा कुछ चला नहीं, ठीक है। मतलब एक तरीके से थे, मतलब नाम के लिए थे, ठीक है। मगर इसके रियल फाउंडर के रूप में बिंबिसार को जाना जाता है, ठीक है। इन्होंने क्या की थी, हर्यक वंश की स्थापना की थी। किसने? बिंबिसार ने हर्यक वंश की स्थापना की थी, ठीक है। कब की थी? इनके द्वारा 1544 ईसा पूर्व में, ईसा पूर्व में कहाँ पे? मगध की गद्दी पर बैठे, ये मगध की गद्दी पर बैठे, ठीक है। किसकी? मगध की गद्दी पर बैठे। कौन बैठे? बिंबिसार मगध की गद्दी पर बैठे, ठीक है। इनके द्वारा बताया गया मगध की गद्दी पर बैठे। बिंबिसार ने श्रेणियों श्रेणियों को के नाम से भी जाना जाता है। इनको एक अन्य नाम है जिसको क्या बोलता है? श्रेणी, श्रेणी को श्रेणी एक श्रेणी के नाम से भी जाना जाता है। इनकी कितनी, इनकी तीन पत्नियां थीं। किसकी? बिंबिसार की कितनी? तीन पत्नियों के बारे में उल्लेख होता है, ठीक है। इनकी कितनी पत्नियां थीं? सिर्फ लिख लीजिए, तीन पत्नियां थीं इनकी, तीन पत्नियां थीं इनकी। किसकी थी? बिंबिसार की तीन पत्नियां थीं, ठीक है।
ठीक है, बिंबिसार ने अपने जीवन काल में किसको हराया, किसको जिताया, इसके बारे में बताते हैं। बिंबिसार ने अपने जीवन काल में, ठीक है, इन्होंने अंग के राजा, किसके? अंग के राजा, किसके? अंग के राजा ब्रह्मदत्त, ब्रह्मदत्त को हराया अपने उसमें गद्दी पर बैठे बैठे, मतलब इन्होंने इनके शासनकाल में इनको हटाया। बिंबिसार ने क्या किया, इन्हें बौद्ध धर्म की क्या ली, शिक्षा भी ली। बौद्ध धर्म की क्या ली इन्होंने, शिक्षा भी ली। किसने? बिंबिसार ने बौद्ध धर्म की क्या ली, शिक्षा ली, ठीक है। और ये गौतम बुद्ध के समकालीन अनुयायी भी रहे। किसके? गौतम बुद्ध के, गौतम बुद्ध के समकालीन अभी, अ, समकालीन अनुयायी, ठीक है, समकालीन क्या थे, अनुयायी भी थे, ठीक है। और बिंबिसार ने गिरह अपनी, बिंबिसार ने राजगृह को, किसने, इसने अपनी राजधानी किसको, राजगृह, ठीक है, किसको, इन बिंबिसार ने अपनी किसको, राजगृह को क्या बनाई, अपनी राजधानी बनाई, किसको, राजगृह, ठीक है। बिंबिसार ने राजगृह को क्या बनाई, अपनी राजधानी बनाई, ठीक है। इसकी नागरिक योजना और वस्तु योजनाकार कौन था, इसका योजनाकार भी था, किसके, नागरिक, मतलब एक तरीके से सुसज्जित करे हर किसी प्रकार की नागरिक नगर को, वो कौन था, वास्तुकार बोलते जैसे, वास्तुकार, वास्तुकार, ठीक है। इनके वास्तुकार कौन था, महागोविंद था, ठीक है। इनके वास्तुकार का क्या नाम था, महागोविंद, इनका क्या था, वास्तुकार था, महागोविंद। क्या था इनका, वास्तुकार, ठीक है। वास्तुकार मतलब जो नगरों, नगरों के बारे में नागरिक व्यवस्था को एक तरीके से नगर को सुसज्जित करे, ठीक है। ये इनका क्या था, वास्तुकार था, ठीक है, ठीक है। इनके बारे में लास्ट पॉइंट क्या रह गया, इनके बारे में लास्ट पॉइंट ये रह गया, बिंबिसार की हत्या, ठीक है। बिंबिसार थे जो उनके राजा, इनकी हत्या, इनकी हत्या किसके द्वारा की गई, इनकी हत्या इनके पुत्र अजातशत्रु के द्वारा की गई। कब की गई, चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में, पुत्र द्वारा, पुत्र द्वारा हत्या, पुत्र द्वारा की। इनके पुत्र का क्या नाम था, इनके पुत्र का नाम था अजातशत्रु, अजात शत्रु, ठीक है। क्या था इनके पुत्र का नाम, क्या था, अजातशत्रु इनके पुत्र का नाम था, ठीक है। इस चीज को बताया गया कि अजात ना, अजात ने जो कि इनके पुत्र थे, उन्हीं ने किसकी, बिंबिसार की क्या कर दी गई, हत्या कर दी गई, ठीक है। कब कर दी गई, चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में इनकी क्या कर दी गई, हत्या कर दी गई। इनके पुत्र की, पुत्र द्वारा इनकी हत्या कर दी गई, पिता की हत्या कर दी गई।
फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। जो भी आपको दिक्कत हो आप कमेंट करके बता दीजिए, ठीक है। किसी प्रकार की प्रॉब्लम आ तो आप कमेंट करके बता दीजिए, ठीक है। अब किसके बारे में पढ़ेंगे हम? बिंबिसार के बारे में हो गया। अब इनके पुत्र अजातशत्रु के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि इन्होंने इसकी हत्या कर दी थी। अजातशत्रु, अजात शत्रु, ठीक है, अजातशत्रु, ठीक है, अजातशत्रु के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। अब इनके बारे में जो भी होगा सब पॉइंट में लिखेंगे, ठीक है। अजातशत्रु कब गद्दी पे बैठे? ये बैठा चार सौ बानवे ईसा पूर्व में, ठीक है, क्योंकि चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व में इसने अपने पिता की हत्या कर दी थी और यह मगध की गट्टी में गद्दी पर एक साल बाद चार सौ बानवे ईसा पूर्व में क्या बैठा? अपनी मगध की गद्दी पर बैठा, ठीक है, ठीक है। इन्होंने अपने पिता की हत्या की थी, ठीक है, इसलिए इनका दूसरा नाम भी पड़ गया, ठीक है, कुंकण कणक, ठीक है। इनका क्या पड़ गया? पिता की हत्या के कारण, की हत्या करने के कारण, करने के कारण, ठीक है, इनका क्या नाम पड़ गया? कुंकण। इनका आ, क्या नाम पड़ गया? इनका नाम पड़ गया, ठीक है। इन्होंने अपने ठीक है, इन्होंने क्या किया तो गौतम बुद्ध के चचेरे भाई, किसके? गौतम बुद्ध के चचेरे भाई, किसके? गौतम बुद्ध के, गौतम बुद्ध के चचेरे भाई, गौतम बुद्ध के किस, गौतम बुद्ध के क्या चचेरे भाई की भी इनके पिता के कहने पर, किसके? अजातशत्रु के पिता बिंबिसार के कहने पर अजात अजातशत्रु ने गौतम बुद्ध के चचेरे भाई, क्या नाम था? देवदत्त, ठीक है, क्या किया था? देवदत्त की क्या कर दी थी? हत्या कर दी थी, ठीक है, इनके पिता के कहने पर, पिता के कहने पर कर दी थी, ठीक है। अजातशत्रु ने अपनी राजधानी में, किसने? अपनी राजधानी आजाद राजगृह में, राजगृह में क्या किया था इन्होंने? राजगृह में विशाल स्पूतन, सॉरी विशाल स्तूप, विशाल स्तूप की निर्माण कराया था, ठीक है, इसने निर्माण कराया था।
विशाल स्तूप का क्या किया था इन्होंने? निर्माण कराया था, ठीक है। अजातशत्रु ने किया था, ठीक है। अजातशत्रु ने, अजातशत्रु ने किसके खिलाफ? लिच्छवियों, ठीक है, लिच्छवियों के साथ के खिलाफ, सॉरी के खिलाफ कितने? दो युद्ध लड़े, ठीक है, दो युद्ध लड़े, ठीक है। किसने लड़े? अजातशत्रु ने दो युद्ध लड़े थे। ये युद्ध का नाम क्या है? महा, इन दो युद्धों का नाम भी लिखेंगे, ठीक है, पॉइंट वाइज इन दोनों का युद्धों का नाम लिखेंगे, ठीक है। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, कमेंट करके भी बताएं, कोई भी प्रॉब्लम हो सब्सक्राइब करें चैनल को, बेल आइकन को प्रेस करें। ये आप देख रहे हैं मेहनत कितनी कर रहा हूँ, इस मेहनत का ही मांग रहा हूँ, किसी वो नहीं मांग रहा हूँ कि फोकट में आप दे दीजिए, ठीक है। महाशिला कंटक, ठीक है, महाशिला कंटक और रथ मूसल, ठीक है, रथ मूसल क्या है इनके, क्या है महाशिला कंटक और रथ मूसल क्या है इनके दो युद्धों के नाम है, ठीक है। इस शास्त्र में दो, इसमें शस्त्रों का प्रयोग प्रथम बार देखा, इन दोनों युद्धों में कितना शस्त्रों का प्रयोग प्रथम बार देखा, कितनी बार? फर्स्ट टाइम किसका शस्त्रों का प्रयोग, शस्त्रों का प्रयोग है मिला, ठीक है। और इसके बाद, इसके बाद पढ़ते हैं अजातशत्रु के बाद इनका, अजातशत्रु के बाद क्या पढ़ते हैं, अजातशत्रु के बारे में और पढ़ते हैं, ठीक है। इनकी हत्या, अजातशत्रु की हत्या इसी इन्हीं के पुत्र 461 ईसा पूर्व में पुत्र द्वारा कर दी जाती है। इनके पुत्र का नाम क्या था? इनके पुत्र का नाम था उदयन। क्या था इनके पुत्र का नाम था, ठीक है। क्या हुआ, इन्होंने अपने पिता की हत्या की, ठीक है, सो ये राजा बन गए। इन्होंने भी सोचा कि हम भी अपने पिता की हत्या करके हम भी राजा के आ, क्या बन जाए, मतलब राजा बन जाए, ठीक है। अजातशत्रु की हत्या करके इनके पुत्र ने क्या किया, आ, अपने इनके राजगद्दी को, अब जब पिता मर जाएगा तो पुत्र शासन करेगा, अब इनके पिता हट नहीं रहे थे तो इन्होंने अपने पिता की क्या कर दी गई, हत्या कर दी गई।
ठीक है, अब किसके पाड़े पढ़े, किसके बारे में पढ़ेंगे? उदयन, उदयन, ठीक है। ये क्या था? आ, किसके, कौन से वंश का था? ये हर्यक वंश का था, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखना, ठीक है। इनके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ना। इन्होंने क्या, ये क्या इसके जैन धर्म के क्या थे? ये अनुयायी थे, जैन धर्म के, जैन धर्म के क्या थे? अनुयायी, ठीक है। ये क्या था? जैन धर्म का अनुयायी था, ठीक है। इसके द्वारा पाटली नामक नगर की स्थापना की। किसकी? पाटली, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की गई, ठीक है, जैन धर्मों में, ठीक है। किसके द्वारा? जैन धर्मों में, जैन धर्मों में किसको? उदयन को, उदयन को क्या बताया गया? इनको बताया गया यह पिता, पिता भक्त थे, ठीक है। कौन से थे? पिता भक्त। मगर ऐसा नहीं था क्योंकि इन्होंने अपने ही पिता की हत्या कर दी थी, ठीक है। अब इसका लास्ट पॉइंट रह गया। देखो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। जो भी दिक्कतें हों तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। आज कुछ जल्दी क्लासेस हो गई, ठीक है। इसके इनके वंश का अंतिम शासक, अंतिम शासक कौन था? अंतिम शासक था नागदर्शन, इनके उसका अंतिम शासक था। कौन था? नागदर्शन, नागदशक, ठीक है फ्रेंड्स। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, ठीक है।
सब्सक्राइब तो कर।